Hello children, welcome back to your channel NCERT Solution. I hope you all will be fit and fine at home. So so, आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे computer worksheet और हमारा टॉपिक होगा इसमें Mouse a Pointing Device. तो जो ये हमारी पूरी worksheet है ये माउस के टॉपिक से रिलेटेड है। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना है, देन उसके बाद आपको सही आंसर पर टिक करना है। A mouse is used to select the items on the monitor with an, एक जो माउस होता है वो मॉनिटर पर किसी भी आइटम को सिलेक्ट करने के लिए क्या करते हैं हम हम एरो की हेल्प से मॉनिटर पर किसी भी आइटम को सिलेक्ट कर सकते हैं। When mouse is moved an arrow moves on monitor is called. जब आप माउस को मूव करते हो तो आपका जो मॉनिटर पर भी जो आपकी एरो है वो मूव होती है, तो उसे क्या कहते हैं हम? उसे हम पॉइंटर कहते हैं। नेक्स्ट हमारा है the mouse buttons are used by, जो माउस के बटन होते हैं वो आ, किस लिए यूज आते हैं? वो क्लिक करने के यूज आते हैं आपके। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है the wheel on mouse is use to move the page. जो माउस के ऊपर जो व्हील होता है, माउस के ऊपर थ्री बटन्स होते हैं, लेफ्ट बटन, राइट बटन और उसके बीच में एक व्हील, एक पहिया सा होता है, स्क्रॉल व्हील बोलते हैं आप उसको। तो वो किस लिए यूज होता है? वो किसी भी पेज को अप एंड डाउन करने के लिए यूज होता है। नेक्स्ट हमारा है moving the object from one place to another without releasing the button is called. जब आप किसी भी ऑब्जेक्ट को एक जगह से दूसरी जगह पर ले जाते हो और आपको उस दौरान उस बटन को बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, उस, उस जो माउस पे जो बटन होता है उसको प्रेस किए के आपको उस ऑब्जेक्ट को दूसरी जगह पर मूव करना होता है, तो उसे आप क्या बोलेंगे? उसे आप ड्रैगिंग बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन फिलिंग द ब्लैंक से रिलेटेड है। तो इसमें आपका फर्स्ट है select an item on a computer with a, किसी भी कंप्यूटर पर आपको कोई आइटम सिलेक्ट करना है तो आप किसकी हेल्प लेंगे? आप उसमें माउस की हेल्प लेंगे। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है pressing mouse button once is called. अगर आप माउस के बटन को एक बार क्लिक करते हैं, एक बार उसको प्रेस करते हैं तो आप उसे क्या कहेंगे? आप उसे सिंगल क्लिक कहेंगे। एक बार क्लिक करेंगे तो उसको सिंगल क्लिक कहते हैं और अगर उसको दो बार आप उस बटन को प्रेस करते हैं तो उसे आप डबल क्लिक कहेंगे। देखिए आगे हमारा यही क्वेश्चन आ गया है, pressing mouse button twice is called. अगर किसी माउस के बटन को दो बार प्रेस किया जाता है तो आप उसे क्या कहेंगे? आप उसे डबल क्लिक कहेंगे, क्योंकि इसको दो बार क्लिक कर रहे हैं ना आप, तो डबल क्लिक। अगर एक बार क्लिक करते हैं तो उसे सिंगल क्लिक कहेंगे। Arrow on the monitor is called mouse. जो मॉनिटर पर जो एरो होता है उसे क्या कहते हैं आप? उसे आप पॉइंटर कहते हैं।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है the wheel of mouse is called is used for. जो माउस पर जो व्हील होता है वो किस लिए यूज होता है? तो वो आपका यूज होता है moving the page up and down. वो जो माउस के बीच में जो व्हील होता है, आप उसका यूज किसी भी पेज को अप डाउन करने के लिए आप उसका यूज करते हैं। नेक्स्ट हमारा question true and false related है। By clicking the buttons we can tell the computer what to do. आप माउस पर किसी बटन को क्लिक करते हैं तो आप कंप्यूटर को ये बताते हैं क्लिक करके कि उसे क्या करना है, तो ये हमारा बिल्कुल ट्रू है कि आप ऐसा इसीलिए करते हैं। A mouse has got three buttons, जो माउस होता है उस पर थ्री बटन्स होते हैं, तो ये हमारा बिल्कुल राइट है। We can not play games with a mouse on a computer. आप कंप्यूटर पर जब गेम खेलते हैं तो आप माउस के बिना नहीं खेल सकते, तो ये हमारा रॉन्ग है। हम माउस के बिना भी कंप्यूटर पर गेम खेल सकते हैं। Pressing mouse buttons is called clicking. जब आप माउस के बटन्स को प्रेस करते हैं तो उसे क्लिक करना बोलते हैं, तो हाँ ये हमारा बिल्कुल सही है, ये ट्रू है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है इसमें arrow on a monitor is called object. जो मॉनिटर पर जो एरो होता है उसे आप ऑब्जेक्ट कहते हैं। नो, इट्स अ पॉइंटर, आप उसे पॉइंटर बोलेंगे। तो this sentence is false. Next हमारा क्वेश्चन मैचिंग से रिलेटेड है, आपको इन्हें ध्यान से पढ़ना है, देन उसके बाद आपको इनके मैच करना है। तो जो आपका सिंगल क्लिक होगा, जब आप माउस के, माउस के जो बटन्स होते हैं उसको एक बार प्रेस करते हैं उसे सिंगल क्लिक कहा जाता है। तो सिंगल क्लिक करेंगे तो क्या होगा, कोई भी आइटम आपका सेलेक्ट हो जाएगा, सेलेक्ट एंड आइटम। अगर आप राइट क्लिक, जैसे माउस पर थ्री बटन्स होते हैं, एक लेफ्ट बटन होता है, एक राइट बटन होता है, तो अगर आप राइट बटन को क्लिक करते हैं, अगर आप राइट बटन को क्लिक करते हैं तो वो आपकी जो भी आप कंप्यूटर पर जो भी एक्टिविटी कर रहे हो उसको वो कंट्रोल करेगा। नेक्स्ट हमारा है स्क्रॉल बटन। स्क्रॉल बटन मतलब कि जो बीच में एक वो पहिया सा होता है उसे आप स्क्रॉल बटन कहते हैं। वो किसके काम आता है, वो पेज को अप डाउन करने में आपकी हेल्प करता है। नेक्स्ट आपका है डबल क्लिक। अगर आप किसी एक बटन को दो बार क्लिक करते हैं तो उसे आप डबल क्लिक करना बोलते हैं। तो डबल क्लिक का यूज किस लिए किया जाता है, डबल क्लिक जब आप करेंगे तो अ, कोई भी आप आइटम जो उसमें देखना चाह रहे हो वो ओपन हो जाएगा। जैसे कि देखो सिंगल क्लिक से क्या हुआ, आपने उस जो भी आपको आइटम देखना है आपने उसको सिलेक्ट कर लिया, फिर आप उसको डबल क्लिक करो, उसको वहां पर आप अपने माउस के पॉइंटर को ले जाकर दो बार क्लिक करेंगे तो जो वो आइटम आप देखना चाह रहे हो वो खुल जाएगा, ओपन हो जाएगा। ड्रैगिंग किसे बोलते हैं, ड्रैगिंग बोलते हैं किसी भी आइटम को मूव करना एक नए प्लेस पर। नेक्स्ट है आपका कि आपको देखो ये कुछ वर्ड्स दिए गए हैं यहाँ पर, और आगे मैंने एक आपके लिए एक पजल बनाया हुआ है, उसमें आपको इन सभी वर्ड्स को उसमें ढूंढना है। ओके, तो फर्स्ट हमारा इसमें वर्ड था माउस। तो माउस आपका कहाँ पर लिखा हुआ है? माउस आपका ये लिखा है M O U S E, आपका लिखा हुआ माउस। नेक्स्ट आपका वर्ड था इसमें सेलेक्ट। सेलेक्ट कहाँ पर लिखा हुआ है? सेलेक्ट लिखा हुआ है आपका इसमें S E L E C T, ये हो गया आपका सेलेक्ट। नेक्स्ट इसमें लिखा हुआ है एरो। एरो कहाँ पर है? A double R O W, ये हो गया आपका एरो। नेक्स्ट आपका वर्ड है इसमें स्क्रीन। तो आपका स्क्रीन कहाँ पर है? स्क्रीन है आपका S C R double E N, ये हो गया आपका स्क्रीन। नेक्स्ट है आपका इसमें पॉइंटर। तो आपका पॉइंटर कहाँ पर है? पॉइंटर है P O I N T E R, ये हो गया आपका पॉइंटर। नेक्स्ट इसमें दिया गया है बटन्स। तो आपका बटन्स कहाँ पर है? बटन्स है आपका ये B U double T O N S, yes, ये आपका बटन्स रहा। नेक्स्ट इसमें दिया गया था व्हील। व्हील कहाँ पर लिखा हुआ है? तो व्हील है आपका ये W H double E L, wheel. Next आपका है क्लिक। तो क्लिक कहाँ पर लिखा हुआ है आपका? क्लिक है ये C L I C K, click. Next है आपका इसमें स्क्रॉल। स्क्रॉल कहाँ पर लिखा हुआ है? स्क्रॉल लिखा हुआ है ये S C R O double L, scroll यहाँ पर लिखा हुआ है। नेक्स्ट आपका है पैड। पैड कहाँ पर लिखा है? P A D, pad. तो आपको एग्जाम में इस तरह से भी आपको कुछ क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये होती है जब आप पजल को सॉल्व करते हो तो आईक्यू अच्छा होता है आपका, जो मेंटली डेवलपमेंट है वो आपका बहुत अच्छा होता है। सो, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है, worksheet अच्छी लगती है, so please like, share and subscribe my channel. Thanks for watching. Have a good day.